दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे दुनिया का सबसे फास्ट एंड best processor वाला smartphone, जो कि Samsung, Huawei, Xiaomi, Oppo, Vivo, यहां तक कि Oneplus के सभी फोन से भी ज्यादा बेटर है। अच्छा, एक बात बताइए, आप smartphone खरीदते समय सबसे ज्यादा किस फीचर पर फोकस करते हैं? उसके प्राइस पर, स्क्रीन साइज पर, कैमरा पर, रैम या स्टोरेज पर, processor पर, या फिर आपके लिए सिर्फ उसका ब्रांड नेम ही काफी है? वेल, आप किसी भी चीज पर फोकस करते हो, सबकी अपनी अपनी अलग प्रेफरेंस और चॉइस होती है। ठीक इसी तरह से जिस तरह से हमारा ब्रेन हमारी बॉडी के सभी फंक्शंस को कंट्रोल करता है, वैसे ही कंप्यूटर या smartphone में होने वाली सभी ऑपरेशंस को उसका processor कंट्रोल करता है। तो जिस तरह एक हेल्दी ब्रेन हमको एक्टिव रखता है, वैसे ही smartphone का processor भी उसको फास्ट एंड पावरफुल बनाता है। बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है ये। और मैं आपको बता दूं, बिना किसी शक के अभी तक का सबसे best processor है apple का A fourteen Bionic sixty four bit processor. Shocking है ना? जो आपको apple के सभी फोर्थ जनरेशन प्रोडक्ट्स में, जैसे कि iPad Air, iPhone twelve mini, iPhone twelve, iPhone twelve Pro और आईफोन ट्वेल्व प्रो मैक्स में आपको देखने को मिलता है। सिर्फ ए ट्वेल्व या a thirteen bionic से ही नहीं, बल्कि kirin nine thousand, Exynos two one double zero और snapdragon ट्रिपल एट जैसे processor से भी काफी ज्यादा फास्ट है। दोस्तों, apple का कहना है कि पिछले processor यानी कि ए ट्वेल्व से, यानी कि iPhone X S, X S Max and X R के processor से इसका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि C P U चालीस परसेंट और ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि G P U तीस परसेंट तक फास्ट है। आप सोच सकते हैं कि ये कितना फास्ट है, जो कि एक सेकंड में ग्यारह ट्रिलियन ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकता है। अमेजिंग! मतलब आप कोई भी ऐप या गेम बिना किसी प्रॉब्लम के चला सकते हैं और आपको मिलता है बहुत ही स्मूथ और फास्ट user experience. और अगर आईफोन ट्वेल्व सीरीज में भी हम देखें तो iPhone twelve Pro Max year twenty twenty का बेस्ट फोन रहा है। इसमें आपको पावरफुल processor के साथ साथ छह जी बी की रैम भी मिलती है और हाँ, इसमें बारह मेगापिक्सल के क्वाड कैमरा के साथ साथ ये one of the best camera phone भी है। दोस्तों, इसको अगर कोई बीट करेगा तो वो खुद apple का एम वन आईफोन थर्टीन होगा, जिसका कॉन्सेप्ट हाल ही में रिवील किया गया, जो आएगा apple के नए एम वन processor के साथ। अगर आप आईफोन थर्टीन एम वन की डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो आपको आई बटन पे मिल जाएगी। दोस्तों, इस processor की सबसे खास बात यह है कि ये processor apple अपने मैकबुक में यूज करता है, यानी कि लैपटॉप वाली गजब की स्पीड आपको अपने smartphone में मिलने वाली है, है ना? Too much fun. तो फिलहाल अभी तक कुल मिलाकर a fourteen bionic ही है best of the best processor. तो आपको ये कैसा लगा वीडियो हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और जो लोग पहली बार tech fc पर आए हैं वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।